अपना जो अगला टॉपिक है, चैप्टर है revision का, उसका नाम है accounting for employee stock options. तो एम्प्लॉई स्टॉक ऑप्शंस क्या होते हैं कि कंपनियां अपने एम्प्लॉईज को रिवॉर्ड देने के लिए अपनी कंपनी के शेयर्स का ऑप्शन, माइंड my words, अपनी कंपनी के शेयर्स का ऑप्शंस सस्ते में ऑफर करती हैं। माने ऑप्शन माने शेयर खरीदने का अधिकार सस्ते में थोड़ा ऑफर करती हैं और उसके लिए थोड़ा सा टाइम देती हैं कि आप एक्स नंबर ऑफ ईयर्स के बाद मेरे से इतना शेयर इतना दाम में खरीद सकते हो। और उसको वो जो कंपनियां सस्ते में शेयर देने का ऑफर देती हैं, वो क्योंकि इंप्लॉई को देती हैं, इंप्लॉई के रिवॉर्ड के रूप में देती हैं, इसलिए उनको इंप्लॉई स्टॉक ऑप्शन प्लान बोलते हैं। ऑप्शन इसलिए बोला जाता है कि employees have the options to buy, that they are not compelled to buy, they are not forced to buy, they have the option to buy, they may exercise it, they may reject it. अगर उनको नहीं लेना है ऑप्शन तो मना कर देगा, हमको ऑप्शन नहीं चाहिए, I don't want to buy the shares. तो जब इंप्लॉई ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा, वो बोलेगा मेरे को शेयर चाहिए, तभी कंपनी उसको शेयर अलॉट करेगी और जितना पैसा कंपनी बोलेगी उस समय बोली होगी उतना ही पैसा लेगी। तो ये जनरली इंप्लॉई को रिवॉर्ड देने के लिए इंप्लॉई स्टॉक ऑप्शन ऑफर किया जाता है। मैं आपको एक तो एग्जांपल देता हूं कि मान लो, और इस सारे एग्जाम्पल से सारा चीज को एक ही साथ में समझने का कोशिश कीजिएगा, डिटेल तो क्लास में हुआ था, ये revision है। मान लो मेरी कंपनी ने मेरे इंप्लॉई को बोला हम लोग आपको 1000 ऑप्शन देंगे, माने आप 1000 शेयर खरीद सकते हो मेरे से at a price of 70 each. मेरी कंपनी का फेस वैल्यू 10 है, face value at a price of 70 each, और मेरी कंपनी का करंट मार्केट प्राइस 120 रुपया है और 70 रुपया में मैंने उन लोगों को ऑफर किया है और मेरा फेस वैल्यू 10 है। तो when my face value of the share is 10, face value आप जानते हो नॉमिनल वैल्यू को बोलते हैं, कैपिटल लिखने के काम आता है। मैं 70 रुपया में ऑफर कर रहा हूं जबकि मेरा करंट मार्केट प्राइस 120 रुपया है। तो इस तरह के एक ऑफर को ऑप्शन बोलते हैं। अब इसमें मैंने एम्प्लॉई को बोला कि आप लोगों को ये ऑफर दिया, मान लो मैंने 1 अप्रैल 2020 को, 1 अप्रैल 2020 को, और मैंने उनको बोला कि आप लोगों को 30 जून 2020 तक एक्सरसाइज कर लेना है, 3 महीना के अंदर अंदर आपको एक्सरसाइज कर लेना है, नहीं तो ऑप्शन लैप्स कर जाएगा।
3 महीना के अंदर अंदर आपको एक्सरसाइज कर लेना, अप्रैल मई जून। जनरली ऐसा होता नहीं है, मैं बिगिनिंग के लिए ऐसा बता रहा हूं, तो आपको एक्सरसाइज कर लेना है। अब intermediate के तुम्हारे सिलेबस में पहले तुम्हें समझना पड़ेगा कि current market price minus offer price is the intrinsic value of the option. Intrinsic value of the option means तुम्हें कंपनी कितना रुपया सस्ता में शेयर दे रही है। अगर मार्केट में 120 रुपया दाम है तो तुमको 70 रुपया में दे रही है, तो 50 रुपया सस्ता में दे रही है। तो 50 रुपया जो सस्ता में दे रही है उसी को आप कंपनी का कॉस्ट बोलेंगे, और कंपनी इसी कॉस्ट को अपना लॉस, अपना expense, employee benefit expense, salary जिसको बोलते हो, वो मान करके accounting करेगी। ये इस चैप्टर का मेन पोर्शन है। तो मान लो कंपनी ने 1000 ऑप्शन दिए और कंपनी 50 रुपया सस्ता में शेयर देना चाहती है, तो अपना पहला जर्नल एंट्री आएगा employee benefit expense account debit to employee stock option outstanding account, एक खर्चा account debit to liability account, और ये एंट्री 50,000 रुपया से आ जाएगा। और ये 50,000 रुपया कुछ नहीं है, current market price minus offer price. इसमें फेस वैल्यू का कोई लेना देना नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। 120 रुपया का शेयर 70 रुपया में कंपनी दे रही है इंप्लॉई को, 50 रुपया फ्री में इंप्लॉई को मिल रहा है, तो 50 रुपया कंपनी अपना खर्चा लिख लिया बुक्स में। अब अगर इंप्लॉई लोगों ने मान लो ये 50,000 का पूरा पूरा ऑप्शन एक्सरसाइज कर लिया, पूरा शेयर उन लोगों ने मांग लिया 30 जून को, ये एंट्री आप 1 अप्रैल को कर दीजिएगा जिस दिन ऑफर मिला। 30 जून को इंप्लॉई ने शेयर मांग लिया, तो शेयर मांगते वक्त एंट्री देखो, bank account debit 70,000, employee stock option outstanding debit 50,000। ये लाइबिलिटी खत्म करने का टाइम आ गया, because employee ने शेयर मांग लिया, हम उसको शेयर ऑफर कर रहे हैं, शेयर इश्यू कर रहे हैं, तो इंप्लॉई हमको 70 दे दिया, to employee stock option bank account debit 70,000, employee stock option account debit, employee stock option outstanding account debit 50,000, to equity share capital 10,000 face value, बाकी बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा टू सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट 1,10,000। इसमें यह समझना जरूरी है कि 70,000 कहां से आया, आंसर is offer price है, इतना रुपए तो इंप्लॉई देगा ही। 50,000 कहां से आया, आंसर is 1000 into 50, capital तो फेस वैल्यू है, बैलेंसिंग फिगर प्रीमियम है। और उसके बाद ये जो EMPLOYEEBENEFITS expense है, 31 मार्च को जब पीएल बनेगा तो P and L account debit to employee benefit expense हो जाएगा ये 50,000 रुपया। पीएल में याद होगा आपको EMPLOYEEBENEFITS expense, वो जो मैं शेड्यूल 3 का 2 + 7 आइटम का फॉर्मेट आपको डिस्कस करता हूं, उसमें EMPLOYEEBENEFITS expense 50,000 रुपया पीएल में चला जाएगा।
This is how the three journal entries of employee stock option accounting is passed. इसमें आगे भी डिस्कशन को बढ़ाएंगे, पर ये तीन जर्नल एंट्री एकदम फेमस है। अब इसमें मैं थोड़ा सा डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए ये बोलता हूं कि मान लो आउट ऑफ 1000 इंप्लॉय ने बोला हम तो 800 शेयर ही खरीदेंगे, हमको 1000 खरीदना नहीं है, हम 800 खरीदना चाहते हैं, भले मेरा 200 ऑप्शन लैप्स कर जाए, तो वो 800 ही खरीदना चाहता है। तो पहला जो जर्नल एंट्री ये वाला है, ये पूरे 1000 ऑप्शन का ही होगा। एक्सरसाइज वाला जो एंट्री है वो 800 का होगा, क्योंकि वो 800 ही खरीदना चाहता है। 30 जून को उसने बोला हम 800 खरीदना चाहते हैं, तो 800 इंटू 70 56,000, कंपनी को 56,000 मिलेगा 800 शेयर का 70 रुपया करके। 800 इंटू 50 40,000, लाइबिलिटी 40,000 से खत्म हो गया। 800 इंटू 10 8,000, और सिक्योरिटी प्रीमियम क्योंकि बैलेंसिंग फिगर आता है 88,000। ये आप 800 ऑप्शन का एंट्री मार दिए। अब इंपॉर्टेंट है कि सर 50,000 का लाइबिलिटी था, 40,000 तो वो लोग मांग खत्म कर दिया, मतलब मांग लिया एक तरह से। तो 10,000 रुपया का जो इंप्लॉई स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग में बैलेंस पड़ा हुआ है, जो और कुछ नहीं है, वो जो 200 शेयर था ना, 200 ऑप्शन जो लैप्स हुआ, उसका जो 50 रुपया करके हम लोग लाइबिलिटी लिखे थे, 200 इंटू 50 10,000, उसका क्या करेंगे? आंसर है जिसको राइट बैक कर लेंगे, आंसर है जिसको उल्टा कर देंगे। तो उल्टा करने का जर्नल एंट्री, ये जो एंट्री आपने पास किया, इसका opposite entry will be the third entry. तो अब यहां पे थर्ड एंट्री ये वाला नहीं होगा, third entry will be employee stock option outstanding account debit 10,000 to employee benefit expense 10,000। ये एंट्री आप 30 जून को मार सकते हो। तो अब आप देखो यहां पे हमने 800 ऑप्शन का 40,000 खत्म कर दिया, यहां पे बाकी 200 ऑप्शन का 10,000 भी खत्म कर दिया। अब employee stock option outstanding account is finished. अब आप सोचो कि मेरा EMPLOYEEBENEFITS एक्सपेंस में बैलेंस कितना है, ये रहा 50,000 डेबिट, ये रहा 10,000 क्रेडिट, तो मेरा तो खर्चा फाइनली 40,000 का ही तो लॉस हुआ ना। 40,000 रुपए पीएल में भेज दीजिए। तो 31 मार्च को जब पीएल बनेगा, your entry will be P&L account debit to employee benefit expense account 40,000। तो ये चार एंट्री का एक कॉन्ग्लोमरेट है, ग्रुप है, जिसको आप इस तरह से एंट्री पास करोगे। सबसे पहले full option, full intrinsic value debit और credit, expense account debit to liability account. उसके बाद शेयर इशू, जितना भी शेयर इशू हुआ उसका अकॉर्डिंग एंट्री। उसके बाद जितना ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं हुआ लैप्स का ऑपोजिट एंट्री। उसके बाद बैलेंसिंग फिगर को पीएल में डालने का एंट्री।
ये चार एंट्री के ग्रुप का सम CA inter में बहुत बार आता है और आपको ये चार एंट्री इसी तरीके से करनी है। ओके, अब मैं आपको थोड़ा सा डिस्कशन को आगे बढ़ाता हूं और वो ये है कि मान लीजिए मेरे पास 100 इंप्लॉई हैं, मैं उन हर इंप्लॉई को बोला कि तुमको 1000 ऑप्शन दूंगा at the rate of 70 each. मेरा मार्केट प्राइस 120 रुपया है और फेस वैल्यू 10 है। और साथ में मैंने उनको बोला कि तुम लोगों को 3 साल है, 3 साल मेरे यहां कंटिन्यूअसली काम करोगे तो ऑप्शन तुम्हारे ऊपर वेस्ट कर जाएगा, चौथा साल आप हमसे शेयर मांगना, हम दे देंगे और शेयर हम तुमको 70 रुपया में ही देंगे, चाहे उस शेयर का दाम 4 साल 3 साल बाद 1500 रुपया क्यों ना हो जाए, तुम अपनी तकदीर पे खुश हो जाना। 70 रुपया जो मैंने आज कमिट कर दिया तुमको शेयर 70 में ही देंगे और 3-4 साल के बाद मेरे शेयर का दाम बढ़ने का भी बहुत उम्मीद है, क्योंकि मेरी कंपनी भी अच्छी, आप भी अच्छा काम कर रहे हो, आप लोग जितना अच्छा काम करोगे शेयर का दाम उतना बढ़ेगा, आपको भी उतना ही फायदा होगा। तो ये स्टोरी में मैंने इंप्लॉय लोगों को ऑप्शन ऑफर किया। मैंने ऑफर किया था 1/4/20 को कि 3 साल का मैं आपको वेस्टिंग पीरियड दे रहा हूं। तो इसमें कॉन्सेप्ट ये है कि कंपनी को ये एस्टिमेट करना पड़ता है। मान लो कंपनी पहला साल 2021 में अपना बुक्स बना रहा है, तो पहला तो कंपनी को ये बोला गया कि ये जो आपका टोटल खर्चा लगने वाला है 50 रुपया, 50 रुपया ही तो खर्चा था ना, इंट्रिंसिक वैल्यू लॉस, ये जो 50 रुपया आपका खर्चा लगने वाला है इसको 3 साल में रिकॉर्ड कीजिए, 1 साल में नहीं। जैसे यहां पे हम लोग 1 साल में रिकॉर्ड कर लिए थे, ऐसे 1 साल में नहीं 3 साल में रिकॉर्ड कीजिए, क्योंकि वेस्टिंग पीरियड 1 साल से ज्यादा है। मेरे इस वाले एग्जाम्पल में, फर्स्ट वाले एग्जाम्पल में वेस्टिंग पीरियड था ही नहीं। 1 तारीख को मैंने बोला तुम 30 तारीख को शेयर खरीद लो आकर के, लेकिन अभी मैंने कंडीशनल रखा और ये ज्यादा इंपॉर्टेंट डिस्कशन एग्जाम में आपके कम आता है पर इसको समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने 1 अप्रैल को उन लोगों को बोला कि 3 साल आप मेरे यहां लगातार काम करो तो चौथे साल में आप मेरे से ये शेयर 70 रुपया में खरीद सकते हो। तो मेरा जो लॉस है कंपनी का 50 रुपया का, उसको मुझे बोला गया इस चैप्टर में कि इसको 3 साल के पीएल में भेजिएगा और इसका computation year to date basis पे होगा, क्यूमुलेटिव बेसिस पे होगा। कैसे, मैं आपको समझाऊंगा, अभी बहुत बढ़िया डिस्कशन है।
बहुत बढ़िया। तो मैंने उनको बोला कि 3 साल में मेरे को पीएल में डालना है स्ट्रेट लाइन बेसिस पे और YTD year to date basis पे। तो 2021 में फर्स्ट ईयर में मुझे क्या करना होगा, पता करना होगा कि एस्टिमेट कितना है कि कितने इंप्लॉई 3 साल बाद मेरे ऑर्गेनाइजेशन में रहेंगे। तो मान लो पहला साल में मेरे को 6 इंप्लॉई छोड़ के चले गए, 6, और मैंने एस्टिमेट किया सेकेंड और थर्ड ईयर मिला के और 14 इंप्लॉई छोड़ के चले जाएंगे। तो 6 और 14 टोटल मिला के 20 इंप्लॉई छोड़ के चले जाएंगे। तो 100 इंप्लॉई में अगर 20 इंप्लॉई मेरे को छोड़ के चले जाएंगे तो 80 इंप्लॉई मेरे यहां पे रहेंगे। तो मेरे को 80 इंप्लॉई का खर्चा बुक करना है, 100 का नहीं करना है। I am conservative but I am not over conservative, I am rational. मैं ट्रू एंड फेयर काम करना चाहता हूं, तो मैं ओवर कंजर्वेटिव बन के 100 इंप्लॉई का खर्चा नहीं लिखूंगा। ये चैप्टर मुझे बोलता है 80 इंप्लॉई का ही खर्चा लिखिएगा। तो मान लो 6 इंप्लॉई छोड़ के चले गए, 14 और छोड़ के जाएंगे, सेम चीज रिपीट कर रहा हूं। तो मेरा कैलकुलेशन होगा 80 इंटू 100 1000, सॉरी 80 हो गया नंबर ऑफ इंप्लॉई। ये मैं कैसे निकाला, 100 माइनस 20 करके। उनको मैं 1000 ऑप्शन करके दूंगा तो इंटू 1000 इंटू 50 इंटू 1/3। अगर मैं 80 इंटू 1000 करता हूं तो 80,000, अगर मैं 80,000 को 50 से इंटू करता हूं तो 40 लाख, 40 लाख मेरा 3 साल का खर्चा है, डिवाइडेड बाय 3 कर देता हूं तो 13,33,333 रुपया। ये मेरा फर्स्ट ईयर का एक्सपेंडिचर होगा। And my journal entry will be same, employee benefit expense account debit to employee stock option outstanding account 13.33 lakh, या मैं पूरे में लिखता हूं 13,33,333 रुपया। अब the question comes कि सर ये EMPLOYEEBENEFITS एक्सपेंस कहां जाएगा? You can know PL में जाएगा। सर ये एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग कहां जाएगा? बैलेंस शीट में जाएगा, लायबिलिटी साइड में, लेकिन इक्विटी के अंदर। मतलब रिजर्व्स एंड सरप्लस जहां पे दिखाते हो ना, रिजर्व्स एंड सरप्लस का एक आइटम है ये भी। एक बार यहां पे देखिएगा, ये 13,33,333 जो क्रेडिट साइड में देख रहे हो, अगर बैलेंस शीट बनाना पड़े तो मैं यहां पे दिखा रहा हूं, देखिए बैलेंस शीट में रिजर्व्स एंड सरप्लस में इस जगह पे दिखलाना पड़ेगा। इसको लायबिलिटी में, नॉन करंट लायबिलिटी में नहीं दिखाया जाता, इसको रिजर्व्स एंड सरप्लस में दिखलाया जाता है। तो ये एंट्री हम लोग मार दिए और बैलेंस शीट पीएल में कहां जाएगा बता दिए। अब आइए सेकेंड ईयर 21-22, 21-22 में मुझे फिर से नंबर ऑफ एम्प्लॉय एस्टीमेट करना पड़ेगा। मान लो मेरे फर्स्ट ईयर में 6 एम्प्लॉय छोड़ के गए थे, सेकेंड ईयर में और 9 छोड़ के चले गए, 15 हो गए, थर्ड ईयर में मुझे लगता है कि और 7 छोड़ के चले जाएंगे।
माने टोटल 22 इंप्लॉई मेरे को छोड़ के चले जाएंगे, 15 तो छोड़ के चले ही गए, टोटल 22 छोड़ के चले जाएंगे। तो मेरे पास टोटल 100 में से 22 अगर छोड़ के चले जाएंगे तो 78 इंप्लॉई रह जाएंगे। तो मेरा कैलकुलेशन देखिए, 78 into 1000 into 50 into 2/3 minus 1333 333। इसको ईयर टू डेट कॉन्सेप्ट बोलते हैं। ये आप कॉन्ट्रैक्ट accounting में और कॉस्टिंग में जो कॉन्ट्रैक्ट का चैप्टर है उसमें भी आप सीखते हो, ईयर टू डेट कॉन्सेप्ट बोलते हैं। Second year and subsequent year की accounting में क्या होता है कि ये पूरा टोटल कॉस्ट हो गया 3 साल का, 78 एम्प्लॉय, 1000 ऑप्शन, 50 रुपया का खर्चा, ये 3 साल का है, इंटू 2/3 कर दिए तो 2 साल का खर्चा आ गया, माइनस फर्स्ट ईयर का खर्चा अगर मैं लिख दिया तो मेरा सेकेंड ईयर का एक्सपेंस आ गया। And the answer is 1266 667। तो सेकेंड ईयर का खर्चा कैसे निकलता है? By following year to date concept, by following cumulative approach. What is cumulative approach? Find the expense of 2 years together, deduct the expense of first year, you will get the expense of the second year. तो ये मेरा सेकेंड ईयर का फिर से जर्नल आ गया, सेम जर्नल। अब मेरे पीएल में सेकेंड ईयर में 12,66,667 पीएल में चला गया और मेरे बैलेंस शीट में क्यूमुलेटिव अमाउंट वहीं पे रिजर्व्स एंड सरप्लस में जाकर के क्रेडिट हो गया, जो कि 26 लाख रुपया है। अब थर्ड ईयर जब आया 22-23, तो मेरे को फाइनल पता चल जाएगा कि कितने इंप्लॉय लास्ट में मेरे यहां रहे। थर्ड ईयर में मेरे यहां बहुत सारे इंप्लॉय और छोड़ के चले गए, 6 पहले ही छोड़ गए थे, 9 और छोड़ गए, 9 सेकेंड ईयर में छोड़ गए थे, थर्ड ईयर में तो 10 छोड़ के चले गए, तो 9 6 15 तो 25 इंप्लॉय छोड़ के चले गए। तो अब थर्ड ईयर का मेरा खर्चा कैसे निकलेगा? 75, 100 में से 25 छोड़ गए तो 75 इंप्लॉय, 75 इंटू 1000 इंटू 50 इंटू 3/3, 3 साल का क्यूमुलेटिव खर्चा, 3/3 लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। माइनस 13 33 333 माइनस 12 66 667। इसी को बोलते हैं ईयर टू डेट कॉन्सेप्ट, जो ऊपर समझाया दोबारा रिपीट करा दिया। तो नंबर ऑफ इंप्लॉय बार बार रिवाइज होता है। ये रिवाइज नंबर के बेसिस पे भी हो सकता है, परसेंटेज इंप्लॉय छोड़ा बोल के भी दे सकता है। तो 75 इंटू 1000 इंटू 50 माइनस इतना इक्वल टू 11,50,000। तो थर्ड ईयर का एंट्री आ गया 11,50,000।
तो अब मेरे पास कितने इंप्लॉय फाइनल है? 75, और उनके ऑप्शन है 75,000, और मेरे बुक में उनका लायबिलिटी 50 रुपया करके लिखा हुआ है, 75,000 इंटू 50। आप अगर इस तीनों को जोड़ोगे ना, 13 33, 12 66 और 11 50 को, तो ये आ जाएगा आपका 37,50,000, जो इसका मल्टीप्लीकेशन है। आप अगर 75,000 ऑप्शन का 50 रुपए से मल्टीप्लाई करोगे ना तो ठीक 37,50,000 आएगा, जो मेरे बैलेंस शीट का इंप्लॉई स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग का बैलेंस है। अब उसके बाद जितना इंप्लॉई एक्सरसाइज करेगा उसका ये वाला एंट्री आ जाएगा बैंक अकाउंट डेबिट वाला, और जितना लैप्स करेगा उसका उल्टा वाला एंट्री आ जाएगा employee stock option outstanding to employee benefit expense वाला। इसको लेकिन उस वक्त जनरल रिजर्व में डालते हैं, इंप्लॉई बेनिफिट एक्सपेंस में नहीं। मैं आपको समझाता हूं। अब मान लो इस 75,000 में से 70 इंप्लॉई ने एक्सरसाइज कर लिया, तो 70 इंप्लॉई जब एक्सरसाइज करेगा तो हमको 70,000 शेयर देना पड़ेगा। तो my entry will be bank account debit 70,000 into 70, पैसा तो 70 रुपया करके देगा, तो 70,000 इंटू 70 is 49 lakhs. अच्छा, इन बिटवीन मेरे को समझना पड़ेगा कि मेरे इंप्लॉई स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग में 37,50,000 का बैलेंस आ चुका है। इंप्लॉई स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग 70,000 का 50 रुपया करके रिवर्स करेंगे, 50 करके लाइबिलिटी रिकॉर्डेड है इंप्लॉई स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग की। अभी 70,000 एक्सरसाइज हो रहा है, तो 70,000 इंटू 50 35 लाख रुपया। टू इक्विटी शेयर कैपिटल 70,000 का 10 रुपया करके 7 लाख कैपिटल में चला गया, बैलेंसिंग फिगर प्रीमियम में आ गया, 77 लाख रुपया प्रीमियम में आ गया। अब बताइए कि मेरे कितने इंप्लॉई ने एक्सरसाइज नहीं किया? 5। उनके पास कितना ऑप्शन था? 1000, 5,000। तो 5,000 का 2.5 लाख रुपया 50 रुपया करके मेरा बुक में लाइबिलिटी पड़ा था, जो कि अब लैप्स हो गया। तो हम लोग को इंप्लॉई स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग का लाइबिलिटी लैप्स का उल्टा एंट्री मारना पड़ता है। तो हम लोग इसी एंट्री का ही तो उल्टा एंट्री मारते हैं ना जब लैप्स हो जाता है। तो इंस्टीट्यूट का बोलना है कि अगर ऑप्शन का पीरियड एक साल से ज्यादा एक्सटेंड कर जाता है, जो मेरे केस में कर गया है, अगर एक साल से ज्यादा एक्सटेंड कर जाता है तो आप जो उल्टा वाला एंट्री मारेंगे ना, employee stock option outstanding account debit to employee benefit expense, उसकी जगह टू जनरल रिजर्व लिख दीजिएगा, माने पीएल से रूट नहीं करके सीधे बैलेंस शीट में घुसेड़ दीजिएगा, directly goes to reserves and surplus. तो employee stock option outstanding to general reserve हो गया 2.5 लाख रुपया। ये जो 5 इंप्लॉई का 1000 ऑप्शन 50 रुपया करके जो हम लोग रिकॉर्ड किए थे लाइबिलिटी, वो जो खत्म हो गया, नो लॉन्गर रिक्वायर्ड, ये कंपनी को एक तरह से प्रॉफिट हो गया। That profit is getting transfer to general reserve.
ये कॉन्सेप्ट है एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन आउटस्टैंडिंग को लेकर के। ये थोड़ा फुल फ्लेजेड बड़ा वाला सम का एग्जांपल देकर के आपको मैंने समझाया। अब यहीं पे आपको मैं एक बात और बोलूंगा, और ये लास्ट बात है revision का, कि जैसे हम लोग यहां पे क्या बोलते हैं कि 120 रुपया का करंट मार्केट प्राइस है शेयर का, और 70 रुपया में हम आपको ऑफर कर रहे हैं, तो कंपनी का लॉस 50 रुपया हुआ। तो हम लोग 50 रुपया करके आप लॉस बुक करते हैं, ये एंट्री 50 रुपया करके करते हैं, आपने देखा होगा। लेकिन इसमें बड़ा ca final में हम लोग बच्चों को पढ़ाते हैं, इसमें आइडिया है कि ये जो ऑप्शन आप देख रहे हो ना, ये ऑप्शन एक प्रोडक्ट की तरह शेयर बाजार में बिक्री होता है, सेम ऑप्शन मार्केट में सेल होता है। और ये सेल जो होता है ना, ये 50 रुपया में नहीं, मान लो 50 से थोड़ा ज्यादा में से 56 रुपीज में सेल होता है। से इसको बोलते हैं ऑप्शन का फेयर वैल्यू। जैसे ऑप्शन का इंट्रिंसिक वैल्यू था ना 50, उसकी जगह ऑप्शन का fair value is 56, intrinsic value से थोड़ा ज्यादा होता है। मतलब exactly the option that an employee is getting, the same kind of options are sold in the market between one person to other person. And that option का अगर ये सारा कैरेक्टरिस्टिक होगा तो वो ऑप्शन 50 रुपीज में नहीं 56 रुपीज में सेल होगा। खाली ऑप्शन, शेयर नहीं बोल रहा हूं, ऑप्शन। तो अगर आपके क्वेश्चन पेपर में ऑप्शन का फेयर वैल्यू दिया हुआ है और आपको बोल देगा, अगर फेयर वैल्यू देगा तो आपको बोल देगा कि फेयर वैल्यू accounting करो, तो इन that case जहां जहां मैंने 50 यूज किया ना, उस 50 की जगह आपको 56 यूज करना पड़ेगा। Because CA inter में accounting is based on intrinsic value of the option, but CA final में accounting is based on fair value of the option, because CA inter में गाइडेंस नोट फॉलो होता है, ca final में इंड एएस 102 फॉलो होता है। पर आपके भी क्वेश्चन पेपर में अगर fair value of the option दे दिया तो आपको यहां पे जो इंट्रिंसिक वैल्यू करके आपने 50 रुपीज रिकॉर्ड किया वो नहीं करके 56 रुपया जो fair value of the option है वो करके आपको रिकॉर्डिंग करनी पड़ेगी। So your 50 everywhere will be replaced by 56। Company का खर्चा 50 नहीं हो करके कंपनी का खर्चा 56 रुपया हो जाएगा, ऐसा मान करके आपको सम बनाना पड़ेगा। यह सोचना पड़ेगा इस तरह के ऑप्शंस मार्केट में अगर 56 में बिक रहे हैं, कंपनी तो एम्प्लॉय को ऑप्शन तो फ्री में दे रही है ना, शेयर का 70 रुपया ले रही है पर ऑप्शन तो फ्री में ही दे रही है ना, उस ऑप्शन को तो एक्सरसाइज करने से 70 रुपए में शेयर मिल रहा है। तो options are sold in the market. Option is a derivative product. Those options are sold in the market. And if the option is trading at 56 rupees on that day, then instead of recording 50 rupees as the employee benefit expense, we will record 56 as the employee benefit expense. और वो खाली इसी सम के लिए नहीं, ये जो पहला वाला भी आपको एग्जाम्पल कराए, इस क्वेश्चन में भी वो आपको 56 अगर लिख करके दे दिया कि fair value of the option, ये वर्ड ध्यान देना, fair value of the option is 56, तो ये रिकॉर्डिंग 50 करके नहीं करके 56 रुपया करके करना पड़ेगा। So this is the revision of employee stock option accounting. बाकी जो सम्स हैं और एक्सरसाइज वगैरह हैं जो मैंने कराए हैं बहुत सारे, उनको आप लोग अच्छे से घर में बैठ के कर लीजिएगा। अच्छा, एक क्वेश्चन बार बार बच्चों का आता है मेरे पास कि सर इंस्टीट्यूट का एक सम में जैसे वो लिखा था कि 3 साल का वेस्टिंग पीरियड है और उसमें अर्निंग वर्निंग वगैरह भी दिया हुआ था, कंपनी का अर्निंग वर्निंग वगैरह, तो उसमें अचानक सर एक जगह पे 1/2 कर लिया, मतलब 2 ईयर में ऑप्शन वेस्ट हो जा रहा है ऐसा कर लिया था। और सर डिटेल देख के पता नहीं चल रहा था कि 2 साल वेस्टिंग पीरियड हो गया है, अर्निंग 2 साल में अचीव हो जा रहा, देख के पता नहीं चल रहा था। तो एक्चुअली क्वेश्चन इनकम्प्लीट है इंस्टीट्यूट का वो क्वेश्चन पेपर। अब मैं देखता हूं एक मिनट, अगर वो मेरे पास है तो। हाँ, ये रहा, ये वाला क्वेश्चन। जैसे यहां पे अर्निंग के ऊपर ऑप्शन वेस्ट करेगा, तो यहां पे अर्निंग का डिटेल दिया हुआ है और यहां पे ये जो कैलकुलेशन किया हुआ है देखिए, ये 1/2 कर दिया है। तो बच्चे समझ नहीं पा रहे कि सर 1/2 कैसे हुआ। 2/3 उनको ठीक समझ में आ रहा है, यहां पे भी 3/3 समझ में आ रहा है, ये 1/2 कैसे कर दिया। एक्चुअली एक लाइन मिसिंग है कि in the first year the company estimated that the options will vest at the end of second year. Employee लोग 2 साल में अर्निंग की कंडीशन को फुलफिल कर लेंगे, ये क्वेश्चन पेपर में लिखा हुआ था, वो मिसप्रिंट होकर के टाइपिंग एरर की वजह से वहां से डिलीट हो गया। मतलब यहां पे क्वेश्चन पेपर में ये लिखा हुआ था कि the options are expected to at the end of year 1 The earning is expected to be achieved by the end of year 2. So the options are going to vest at the end of year 2 that was assumed in the first year. ये डिटेल वहां था तो लिखा हुआ नहीं था, टाइपिंग एरर हो गया था, तो इसीलिए यहां पे 1/2 किया हुआ और कोई लॉजिक नहीं है। So thank you very much. We have finished with the revision of employee stock option accounting. Thank you.